नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस Pankaj patriot में। दोस्तों, bhagat singh par bhashan एवं जबरदस्त शायरी लेकर आए आप सभी के लिए। तो दोस्तों 28 सितंबर को है जो आ गया है ज़बरदस्त हम भाषण लेकर bhagat singh jayanti, sardar bhagat singh jayanti पर तो ज़बरदस्त हम लेकर आए। तो हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं किए तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। बुलंद आवाज़ में हम शुरू करते हैं। विद्यादायिनी माँ शारदे के चरणों में नमन करते हुए आदरणीय श्री प्रधानाचार्य महोदय एवं आदरणीय गुरुजन महोदय एवं मंचस्थ अतिथि एवं मेरे प्यारे भैया एवं बहनें, तो दोस्तों यह संबोधन कहकर आप सभी को स्टार्ट करना है एक भाषण जो एक मैं आप सभी को मेरे वीडियो में बने रहिए मेरे व्यूवर, मैं आप सभी को लेक्चरर बना दूंगा एक बुलंद आवाज़ की तरह। आज हम सभी सरदार bhagat singh की जयंती को मनाने के लिए हम सभी यहाँ उपस्थित हुए हैं। सरदार bhagat singh एक बुलंदवान और साहसवान जागरूक देशभक्त थे। bhagat singh का जन्म 28 सितंबर 1907 को पाकिस्तान के बांगा में हुआ था। यह एक निडर स्वतंत्र सेनानी थे। चंद्रशेखर आज़ाद व पार्टी के अन्य सदस्यों के साथ मिलकर इन्होंने भारत के अन्य सदस्यों के साथ मिलकर इन्होंने भारत की स्वतंत्रता के लिए अभूतपूर्व साहस के साथ शक्तिशाली ब्रिटिश सरकार का मुकाबला किया। bhagat singh बचपन से ही ठान लिए थे कि इन अंग्रेज़ों को अपने देश से निकाल कर ही रहूँगा, चाहे मुझे बलिदान ही बलिदान ही क्यों न, क्यों ना देना पड़े। ऐसा साहसवान, ऐसे साहसवान को मैं सत सत सलाम करता हूँ। मेरी, मेरी इस जयंती पर कुछ पंक्तियाँ इस प्रकार है, कुछ पंक्तियाँ इस प्रकार हैं। तो दोस्तों हम ज़बरदस्त इन पंक्तियों को शायरी के रूप में ज़बरदस्त ललकार देंगे कि आप सभी, की रंग सभी लोग दंग रह जाएंगे। तो पहला है हमारा, लिख रहा हूँ मैं अंजाम जिसका कल आगाज़ आएगा, मेरे लहू का हर एक कतरा इनकलाब लाएगा, इनकलाब लाएगा। मेरी कलम मेरी जज्बातों से इस कदर वाक-, वाकिफ़ है, मेरी कदम कलम मेरी जज्बातों से इस कदर वाकिफ़ है कि जब मैं इश्क लिखना चाहता तो चाहता हूँ तो इनकलाब लिख जाता है, इनकलाब लिख जाता है। दोस्तों लाइनें पसंद आए कमेंट में ज़रूर बताइए कौन सी लाइनें। तन की मोहब्बत में खुद को तपाए बैठे हैं, मरेंगे वतन के लिए शर्त मौत से लगाए बैठे हैं, शर्त मौत से लगाए बैठे हैं। जब, जब इश्क और क्रांति का अंजाम एक ही है, जब इश्क और क्रांति का अंजाम एक ही है, तो रांझा बनने से अच्छा है bhagat singh बन जाओ, bhagat singh बन जाओ। दोस्तों अगर मेरी वीडियो, मेरी लाइनें अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। तो मैं आप सभी को पूरा दिखा दे रहा हूँ, आप लोग नोट कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।